नमस्कार दोस्तों, आज हम इस वीडियो में आप सभी को बताने वाले हैं केवीएस से रिलेटेड सारे डाउट्स आप सबके इस वीडियो के माध्यम से क्लियर कर देंगे दोस्तों। चाहे टीजीटी हो, पीआरटी हो, पीजीटी हो, सभी भाइयों का डाउट्स, जितना भी डाउट्स है इंटरव्यू को लेकर के, रिजल्ट्स के डेट को लेकर के, रिवाइज आंसर की और नॉर्मलाइजेशन को लेकर के, सभी डाउट इस वीडियो के माध्यम से आपको क्लियर हो जाएगा दोस्तों। तो अगर आप लोग मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन दबा दीजिए। इससे क्या होगा दोस्तों कि मेरा जो भी वीडियो अपलोड होगा आप तक सबसे पहले पहुंच जाएगा। और केवीएस से रिलेटेड जितनी भी जानकारी आएंगी दोस्तों, पूरा प्रोसेस इस वीडियो के माध्यम से दूंगा। हमेशा आप लोगों के लिए वीडियो लाता रहता हूं, मेहनत करता रहता हूं। तो आइए दोस्तों अपनी वीडियो की ओर चलते हैं दोस्तों। तो सबसे पहले बात करते हैं दोस्तों कट ऑफ की। तो बात करते हैं दोस्तों KVS PRT की कट ऑफ कितनी जाने वाली है। तो जान लीजिए दोस्तों, KVS PRT वालों का कट ऑफ जनरल का जो है दोस्तों 125 प्लस रहने वाला है दोस्तों। और ओबीसी एससी एसटी की बात की जाए वहीं तो इन लोगों का 120 से लेकर के 125 के 120 से लेकर के 125 के बीच में एससी एसटी और ओबीसी का रहने वाला है दोस्तों। और पीएच कैंडिडेट और एसटी वालों का जो है 115 से लेकर के 120 के बीच में रहने वाला है दोस्तों। ये KVS PRT वालों का है। और यही बात करते हैं टीजीटी वालों का, तो दोस्तों आप सबका आंसर की आ गया है। इन सबको आप नॉर्मलाइजेशन मार्क सभी के बढ़े हैं। तो बता दें दोस्तों, इनका एक्सपेक्टेड कट ऑफ कम से कम जनरल में 125 प्लस दो यानी 127 से लेकर के 128 के बीच में रहने वाला है दोस्तों। और ओबीसी एससी एसटी की बात की जाए तो अगर 120 प्लस मार्क्स हैं तो आप सब सेफ हैं। इंटरव्यू की बेफिक्र होकर के तैयारी करते रहिए दोस्तों। हाँ जी हाँ दोस्तों, अगर आपको कुछ भी डाउट्स हो आंसर की डाउनलोड करने में या देखने में, इंटरव्यू से रिलेटेड क्या क्वेश्चन पूछे जाएंगे, तो आप लोग इस वीडियो में कमेंट कर दीजिए, हम आपकी हर संभव मदद करेंगे, हमेशा आपके लिए तत्पर हैं दोस्तों। अब बात करते हैं दोस्तों KVS PGT वालों का। तो दोस्तों KVS PGT वालों का कट ऑफ थोड़ी हाई जाने वाली है। आप सभी को पता है इसकी पोस्टें कम हैं, तो जब पोस्टें कम होती हैं दोस्तों कट ऑफ आपका एकदम हाई जाता है, चुनिंदा लोगों को बुलाया जाता है। तो आपका कट ऑफ था 1400 के लगभग, सॉरी दोस्तों, आपका पोस्ट था जो है 1400 के लगभग पोस्ट था। तो इसका कट ऑफ कम से कम जाने वाला है दोस्तों 130 प्लस ही जाएगा जनरल वालों का, और 125 प्लस अगर एससी ओबीसी वालों का है तो आप लोग सेफ हैं। अब बात करते हैं दोस्तों नॉर्मलाइजेशन में किन शिफ्ट वालों का बढ़ेगा, किन शिफ्ट वालों का नहीं बढ़ेगा। तो हाँ दोस्तों, बात करते हैं जिन भाइयों का पेपर थोड़ा हार्ड था, उन लोगों का मार्क्स जो है पाँच से छः मार्क्स बढ़ जाएंगे दोस्तों। और जिनका थोड़ा कम था, जैसे थोड़ा इजी पेपर था, उन लोगों का दो से तीन मार्क्स बढ़ेंगे। बाकी दोस्तों मार्क्स तो सभी के बढ़ेंगे, ये गारंटी है। और बात करते हैं दोस्तों आप सबके रिजल्ट डेट को लेकर के, तो जैसा कि दोस्तों आप सभी को पता है रिवाइज आंसर की आना चालू हो गया है, यानी इकतीस तारीख तक आप सभी के स्ट्रीम चाहे टीजीटी, पीजीटी, पीआरटी सभी के रिवाइज आंसर की आ जाएंगे। और अप्रैल के फर्स्ट वीक में जो है, फर्स्ट वीक में आपका रिजल्ट जो है, फर्स्ट वीक के लास्ट में आपका रिजल्ट आपको देखने को मिल जाएगा दोस्तों। और <clears throat> इंटरव्यू की बात करें दोस्तों तो इंटरव्यू आपका जाएगा, पहले तो आप लोगों को नोटिस आएगा, कम से कम बीस से पच्चीस अप्रैल के बीच में आप लोगों को नोटिस आएगा कि इस डेट को इंटरव्यू है। और इंटरव्यू आपका मई में गया है दोस्तों, मई से पहले कहीं कोई चांस नहीं है कि इंटरव्यू हो जाए। जी हाँ दोस्तों, आप लोगों को भरपूर टाइम मिल रहा है, इंटरव्यू की अच्छे से तैयारी कीजिए। इंटरव्यू में क्या-क्या पूछा जाता है दोस्तों, तो इंटरव्यू में बेसिकली आपका जो है बायोडाटा खूब अच्छे से पूछा जाता है, आप क्यों जॉब करना चाहते हैं, ये सब इसी से ऐसे रिलेटेड वीडियो क्वेश्चन आपसे पूछे जाते हैं दोस्तों। अगर आप सभी को चाहिए कि इंटरव्यू में किस टाइप का क्वेश्चन पूछा जाता है, एक वीडियो बना कर दीजिए, तो हम आप लोगों के लिए एक वीडियो बनाकर ला देंगे दोस्तों। एकदम जो <clears throat> कंफर्म उसी क्वेश्चन में से एक दो क्वेश्चन तो फंसेंगे दोस्तों, क्योंकि जितने भी हमारे पास क्वेश्चन अवेलेबल हैं KVS के TGT, PGT या PRT के इंटरव्यू के, सब दोस्तों जो है प्रीवियस ईयर में पूछे गए हैं और पूछे जाते हैं। ऐसा नहीं है कि हम अन-, अनएजुकेटेड हैं दोस्तों, हम भी इंटरव्यू दिए हैं, इंटरव्यू से रिटर्न आए हैं दोस्तों, झेल चुके हैं इस पीड़ा को। अब आप लोगों को दिखा रहे हैं, बता रहे हैं, अपना अनुभव है, ये नहीं कि ऐसे हम बकते जा रहे हैं दोस्तों। म-, हम कम से कम हाँ तीन एग्ज़ाम दे चुके हैं, तीनों का इंटरव्यू तक पहुंच गए थे दोस्तों। अब मेरा सिलेक्शन क्यों नहीं हुआ बताते हैं दोस्तों। सिलेक्शन क्यों नहीं हुआ, वहीं आकर के हम इंटरव्यू में आकर के हम चूक जाते थे दोस्तों, मेरा इंटरव्यू थोड़ा वीक पड़ जाता था। तो ये सब देखते हुए आप लोगों को पहले से अलर्ट कर दे रहा हूँ, आप लोग इंटरव्यू की तैयारी अच्छे से करिए, एक दो महीने टाइम है, आप लोग करते रहिए। अगर वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ लाइक सब्सक्राइब करिए। धन्यवाद।